जी नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, find the length of the diameter. आपने डायमीटर की लेंथ कैलकुलेट करनी है of the circle having centre. हमारे पास एक सर्कल गिवन है, ठीक है, ये लेट्स सपोज कि मेरे पास एक सर्कल है, इसका ये सेंटर, ठीक है, ये इसका क्या आ रहा है सेंटर। तो सेंटर पॉइंट उसने हमें जो है उसकी वैल्यू दी हुई है, सी है, उसकी वैल्यू ये है माइनस थ्री कामा सिक्स जो है, ठीक है। और कहता है कि एंड पासिंग थ्रू, और ये सर्कल जो है लेट्स सपोज कि ये एक पॉइंट है, चलिए मैं इधर लेट कर लेता हूँ, इस जगह किसी भी जगह पे आप लेट कर लें। ये जो मेरे पास एक पॉइंट है, कहता है कि इसमें से सर्कल पास कर रहा है, इसका मतलब ये होता है कि ये इसका बाउंड्री पॉइंट है, ठीक है। तो ये हमें पॉइंट गिवन है जी वन कामा थ्री जो है, तो हमने असल में इसमें डायमीटर कैलकुलेट करना है। तो सेंटर से लेके किसी भी सरकमफ्रेंस तक का डिस्टेंस जो होता है इसको बोलते हैं रेडियस, आर से डिनोट किया जाता है। तो डायामीटर असल में रेडियस का डबल होता है, ठीक है, मतलब जितना रेडियस इधर है उतना ही रेडियस इधर होगा। तो ये जो ऐसी लाइन होगी जो रेडियस का डबल होगी उसको डायामीटर बोलेंगे। तो डायामीटर इज इक्वल टू, याद रखें किसके इक्वल होता है, टू आर के, डबल ऑफ द रेडियस, ठीक है। तो ये हमने कैलकुलेट करना है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आर कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो अगर आप ऑब्जर्व करें तो आर पी और सी के दरमियान डिस्टेंस ही नहीं है असल में, तो हम क्या करते हैं इन दोनों का डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। तो सी हमारे पास जो पॉइंट है वो है माइनस थ्री कामा सिक्स और जो पी पॉइंट है वो है जी वन कामा थ्री। तो हमने जस्ट इनके दरमियान डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, पी सी कैलकुलेट कर लें या सी पी कैलकुलेट कर लें, एक ही बात होगी। ओके, तो ये होता है distance formula, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, और इस सारे के ऊपर आ जाएगा ऐसे स्क्वायर रूट जो है। ओके, एक्स टू आपके पास ये वाली वैल्यू है, ये एक्स टू हो जाएगी, और ये आपके पास वाई, एक्स वन, और ये वाई टू, और ये आपके पास वाई वन। ओके, तो ये ऐसे लिखेंगे वन माइनस ये माइनस और ये माइनस आपके पास बन जाएगा plus one plus three whole square plus आपके पास वाई टू आपके पास की इसकी वैल्यू है थ्री, और ये माइनस और सिक्स जो है वो एज इट इज आ गया, और ऐसे आ जाएगा होल का स्क्वायर, और सारे के ऊपर आ जाएगा इस तरह से स्क्वायर रूट जो है। तो वन में थ्री ऐड करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा फोर स्क्वायर, और उसके बाद प्लस लिख के तो three minus six is equal to minus three whole square, और उसके बाद आप क्या करेंगे स्क्वायर लेंगे, फोर का स्क्वायर जब लेंगे तो आपका सिक्सटीन आंसर आ जाएगा, थ्री का स्क्वायर लेंगे तो नाइन आंसर आ जाएगा, और सिक्सटीन को नाइन में ऐड करें तो क्या आंसर आता है जी ट्वेंटी फाइव जो है, और ट्वेंटी फाइव आप लोग जानते हैं किसके इक्वल होता है, फाइव का स्क्वायर जो है, ठीक है। तो ये स्क्वायर इस स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनल आंसर हमारे पास क्या आ गया फाइव। तो सी पी असल में क्या था हमारे पास रेडियस था, तो हमने अभी क्या कैलकुलेट कर लिया, रेडियस कैलकुलेट कर लिया। तो हमने तो कैलकुलेट करना डायामीटर, तो आप लोग जानते हैं डायामीटर किसके इक्वल होता है टू आर के, ठीक है। तो इधर कर लेते हैं हम कि हमने तो कैलकुलेट करना था डायामीटर।
डायमीटर को हम शो कर लेते हैं डी के, और डी इक्वल होता है टू आर के, ठीक है। D is equal to two into R. तो आप इसको ऑब्जर्व करें तो आपके पास आ गया D is equal to two R की वैल्यू कितनी आई है फाइव, और टू फाइव ज़ार कितना आता है टेन, तो डायमीटर इसका कितना आएगा टेन यूनिट, मतलब कोई भी सेंटीमीटर मीटर कुछ इस तरह से कुछ भी हो सकता है। तो कितना आंसर आ गया इसका टेन यूनिट जो है इसका डायमीटर आएगा। तो इस तरह से आपने इसका जो है वो डायमीटर कैलकुलेट करना होगा।